गौड़ सर, जो आप जानते हैं हिंदी के लेक्चरर हैं हमारे स्कूल में, बहुत फेमस व्यक्ति हैं और ये राष्ट्रीय स्तर के कवि हैं।
शुरू कर।
एक दो यूनिवर्सिटी ने, कौन सी यूनिवर्सिटी ने दी आपको डॉक्टर की डिग्री?
सुकरात रिसर्च।
सुकरात रिसर्च सेंटर ने इनको डॉक्टरेट की डिग्री दी है। एक बार इसके लिए क्लैपिंग करें सर के आदर में। दूसरी बात, आज सर का मन था कि मैं बच्चों से बातचीत करूं और आपके पास सर का आना, आपको कुछ बताना आपके लिए परम सौभाग्य की बात है। ये बहुत बड़ी पर्सनालिटी हैं। कभी-कभी ऐसा लगता है हमारे स्कूल में तो हम मानते हैं कि सर बीपी गौड़ ही हैं, नहीं, सर बीपी गौड़ से भी बहुत ऊपर हैं, बहुत महान व्यक्तित्व हैं। तो आज सर आपको बताएंगे Rajesh Joshi जी का जीवन परिचय। सर शायद कुछ स्पेशल इसमें ढूंढ कर लाए होंगे इनके जीवन परिचय में राजेश जी के, तभी ये यहाँ आए हैं इसलिए बताने। तो आप सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे सर क्या कहेंगे। लीजिए सर, thank you sir.
हाँ
जी आगे आओ बेटा।
ठीक है बेटा। सम्मान के योग्य आदरणीय श्री तेजवीर जी बड़े भाई और इस विद्यालय के नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे बच्चों, विद्यार्थियों, आज इनके साथ बेटे बात नहीं करेंगे। आज इनके साथ मेरा सौभाग्य है कि मैं आपकी क्लास में यहाँ आया हूँ। फिर बात हो रही बेटा, ये जो कुछ भी एपिसोड बन रहा है, हो रहा है, ये सब यूट्यूब पे जाएगा। तो इसीलिए बीच अगर कोई प्रश्न है आपका, प्यारे विद्यार्थियों, आपके यहाँ एक कवि लगे हैं, उनका नाम है श्री Rajesh Joshi. क्या नाम है? आपने प-, पढ़ी है ना, इनके बारे में पढ़ा है? हाँ, कि कौन हिंदी पढ़ाते हैं? हिंदी कौन से सर पढ़ाते हैं आपको? हाँ, हाँ जी, संजीव कुमार जी, वो हाँ बहुत बढ़िया अध्यापक हैं वो भी। और बहुत हमारे विद्यालय में अपने अपने विषय के सभी अध्यापक परमाणु बम हैं, मैजिशियन हैं।
They, these are gigantic giant of their own subject. It means mastermind they are. तो विद्यार्थियों, Rajesh Joshi जी का जो जन्म हुआ वो स्वतंत्रता प्राप्ति से एक साल पूर्व, अर्थात 1946 में इनका जन्म हुआ। मध्य प्रदेश में एक ना, नांगड़ी जगह है, वहाँ पर उनका जन्म हुआ और इनकी शिक्षा दीक्षा भी वहीं से हुई और विश्वविद्यालय शिक्षा जो है नागपुर से हुई और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से हुई। उसके बाद आप स्वयं जो है एक पत्रकार के रूप में उभरे और उन्होंने अध्यापन कार्य भी किया। Rajesh Joshi जी ने क्या किया? अध्यापन कार्य भी किया। तो प्यारे विद्यार्थियों, अध्यापन कार्य करने के बाद फिर ये पत्रकारिता में और काव्य रचना में, साहित्य लेखन में आ, के क्षेत्र में जो है कूद पड़े। साहित्य, हिंदी साहित्य के आंदोलन में कूद पड़े। इन्होंने हिंदी साहित्य पर अपना एक अभूतपूर्व योगदान दिया और उनकी आ, अनेक रचनाएं हैं। आ, मिट्टी का चेहरा, आ, और बदलता हुआ समाज, बदल, बदलता हुआ राष्ट्र, राष्ट्र की नई दिशा इत्यादि जो है अनेक रचनाएं हैं। प्यारे विद्यार्थियों, आपकी ये जो कविता बच्चे काम पर जा रहे हैं, बच्चे काम पर जा रहे हैं, जो बाल मजदूरी पर इन्होंने संपूर्ण विश्व के लिए, संपूर्ण राष्ट्र के लिए कुठाराघात किया है। संपूर्ण राष्ट्र को, संपूर्ण विश्व को शर्म आनी चाहिए, आ, ताकि इस देश के संपूर्ण विश्व के विद्या बच्चे जो है, जिनकी खेलने की उम्र है, खाने की उम्र है, आ, वो बच्चे, मासूम बच्चे काम पर जा रहे हैं। और इस, इससे, इस कविता से उन्होंने अपनी पत्रकारिता का जो पांडित्य है, अपनी जो पत्रकारिता का जो पांडित्य है, वो पांडित्य जो है पूरा भरपूर दिया है। और उन्होंने वास्तव में पत्रकारिता होती क्या है, पत्रकार बेटा निर-, निर्भय होता है, निडर होता है, और पत्रकार को कोई रो, कोई जो है वो, वो उनकी बात को काट नहीं सकता, वो काट्य होता है उसका प्रश्न, और प्रश्न उनका राष्ट्र के लिए होता है, समाज के लिए होता है, गरीब तबकों के लिए होता है, गरीब तबकों की जो पीड़ा होती है बच्चों, उस पीड़ा के लिए हो, हो, होता है उनका प्रश्न। वो पीड़ा समझता है, चाहे जो है राजनीतिक रूप में अपने आप को हाईलाइट करे, चाहे रा-, राष्ट्र हित के लिए <coughs> या समाज हित के लिए कार्य करे, हाईलाइट करे, पर जो है वो हाईलाइट करता है। इसलिए पत्रकार जो है तीन प्रकार के बताए गए हैं। पहला जो है, पहला पूर्णकालिक कार्य, जो पूर्ण मान वेतन मान पर काम करता है। दूसरा जो है अंशकालिक पत्रकार, अंश अंशकालिक थोड़े से वेतनमान पर। तीसरा जो है स्वतंत्र पत्रकार, जिसको फ्रीलांसर कहते हैं, वो पत्रकार किसी के वश में नहीं होता है। वो तो ऐसे पत्रकार जो है, वैसे पत्रकार जो है अपने हर चीज मान सम्मान को रख करके और समाज के लिए, राष्ट्र के लिए जीते हैं। ऐसे में श्री Rajesh Joshi जो है, Rajesh Joshi एक महान पत्रकार के रूप में उभरे। उनकी पत्रकारिता जो है, उनकी पत्रकारिता सराहनीय है। उनकी पत्रकारिता में राष्ट्र और समाज की पीड़ा है, गरीब <coughs> लोगों की <coughs> पीड़ा है, गरीब लोगों की पीड़ा है। उस पीड़ा को जो है Rajesh Joshi जो है बाल मजदूरी के माध्यम से, बेगारी के माध्यम से बताते हैं। और समाज में लोग जो झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों की जो दिशा है, उस दिशा को देख करके बताते हैं। मुंशी प्रेमचंद अपने युग के बहुत बड़े पत्रकार रहे बेटा, मुंशी प्रेमचंद, और उसी उन्हीं के टक्कर के जो है आ, Rajesh Joshi हुए। और उन्होंने, मुंशी प्रेमचंद ने और मुनीमगिरी की नौकरी क्यों छोड़ दी? क्योंकि वहाँ पे लोग आते थे और साहूकार से गिड़गिड़ाते थे, लेकिन और उनका गिड़गिड़ाना जो है उनको देख देखा नहीं गया। तो उन्होंने कहा फेंक मारी बही खाता, लो अपनी बही खाता। और वो साहू थे, इतने निर्मम थे, इतने इतने जो है निर्दयी थे। उन्होंने वो कहते थे कि जो है कोई बात नहीं, तुम्हारे पास धन संपत्ति नहीं है तो अपना खेत जो है मुझे दे दो। ए बच्चे, अपनी जमीन जो है, अपनी जमीन मुझे दे दो, और इस जब वो जो जमीन जो है हम जब तक तुम तुम कर्ज चुका नहीं दोगे तब तक जो है मैं अब मेरे पास जमीन रहेगी। तो गरीब बेचारा क्या करेगा? हाँ, तो गरीब की जो हाय होती है, वो गरीब की हाय बेटा बहुत दूर तक लगती है। हाँ, इसी पर लिखना पड़ा निराला जी को, हाँ, भिक्षुक नामक कविता से लिखना पड़ा। वह प, वह आता पथ पथ पछताता, पीठ पेट है एक, चल रहा लकुटिया टेक। तो <coughs> ऐसे जो है Rajesh Joshi जो है वो वो जो है वो बच्चे बाल मजदूरी के माध्यम से समाज को बताते हैं कि समाज वालों देख लो तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारा रूप क्या है, तुम्हारा आईना क्या है। क्योंकि बच्चों बच्चे साहित्य समाज का दर्पण होता है, समाज में जो होता है वो, वो साहित्य दिखा देता है। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि भाई देख लो क्या है, बच्चे काम पर जा रहे हैं, कोहरे से ढकी सड़क पर सुबह सुबह बच्चे काम पर जा रहे हैं। कितना भयानक, कितना, कितनी भयानक है यह समस्या। हाँ, और लिखा जाना चाहिए इसे सवाल की तरह, सवाल की तरह लिखा जाना चाहिए कि why are they going for work, why are they going for travel, क्यों मजदूरी पर जा रहे हैं, उनके अंदर क्या, वो क्या, क्या, क्या ऐसी बात पड़ गई है? इसके दोषी इनके माता-पिता हैं, इनके अभिभावक हैं। स्वयं निखट्टू बन करके काम नहीं करना चाहते, मासूम बच्चों को भेज करके भीख मंगवाते हैं, मासूम बच्चों को भेज करके पन्नी चुगवाते हैं, मासूम बच्चों को भेज करके का-, काम पर काम करवाते हैं। लानत है थू इस समाज पर, ऐसे समाज पर लानत है। और ठुठुरते हुए क्या घिर, क्या लुप्त हो गई सारी किताबें या दीमकों ने चाट लिया है, किताबों को दीमकों ने चाट लिया है। क्या गायब हो गए खिलौने, क्या गायब हो गई गेंदें, क्या सब लुप्त हो गए खेल के मैदान जिनकी खेलने की उम्र है। बच्चों आज <coughs> कितनी भयानक है इसे, भयानक है ये समस्या। ये समस्या भयानक की तरह भयानक रूप में लिखी जानी चाहिए और विशाल पूर्वक सारी चीजें हवा नहीं, सारी चीजें हस्ब मामूल हैं, सारी चीजें मौजूद हैं, लेकिन फिर भी बच्चे काम पर जा रहे हैं। हाँ, सुबह सुबह, हाँ, सुबह सुबह कोहरे से ढकी सड़क पर ये मासूम बच्चे, कैसे छोटे छोटे बच्चे, कैसे छोटे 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 बच्चे, ये मासूम बच्चे जो है काम पर जा रहे हैं। और ये ऐसे बच्चों का जाना बहुत <clears throat> दूर, बहुत जो है दर्दनाक होता है, पीड़ाजनक होता है और इस पीड़ा को जो है सहना बड़ा मुश्किल होता है। होटलों में छोटे छोटे बच्चे आपने देखा होगा, देखा है ना, <clears throat> काम करते हैं, टेबल साफ करते हैं, आ? बर्तन धोते हैं। तो क्या इनकी समस्या है?
अब प्लेटें धोते हैं, सब सब कुछ धोते हैं, लेकिन ये जो है, ये जो है बड़े शर्म की बात है हमारे राष्ट्र के लिए, शर्म की बात है हमारे हमारे समाज के लिए। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये कविता के आधार पर, कविता को संदर्भ लेकर के मैंने Rajesh Joshi की जो है पत्रकारीय जो पांडित्य है मैंने आपको बताया। अब मैं <clears throat> अब मैं पुनः अपने बड़े भाई श्री तेजवीर जी को आमंत्रित करता हूं कि इस विषय में जो कुछ भी कहना चाहें, चाहे मेरे बारे में धन्यवाद ज्ञापित करना चाहें तो धन्यवाद ज्ञापित करें। आदरणीय श्री तेजवीर सर, बहुत बहुत बड़े आदर्श और सम्मान के साथ इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूं। बच्चों, बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद सर।
ठीक है, सर को बहुत बहुत धन्यवाद। सर आए हमारे बीच और Rajesh Joshi के बारे में हमें बताया, और वास्तव में सर ने जिस तरह से बताया है, बहुत ज्वलंत समस्या है, बहुत ही क्रिटिकल प्रॉब्लम है सोसाइटी की, कि सोसाइटी या बच्चों के गार्जियंस या हमारे यहाँ हम भी, हम सभी इसके बहुत दोषी हैं कि जो बच्चे स्कूल्स में जाने चाहिए, प्लेग्राउंड में होने चाहिए, वो बच्चे काम पर जा रहे हैं, वो मजदूरी कर रहे हैं। ये दुर्भाग्यपूर्ण है किसी भी देश के लिए, समाज के लिए। तो सर का इस तरह से विचार विमर्श करना और हमें बताना बहुत बहुत हमारे लिए परम सौभाग्य की बात है। सर को मैं बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा। और बड़े भाई सर हैं, मैं बड़ा नहीं हूँ, मैं तो छोटा भाई हूँ इनका, पर हाँ ये सही है, ये मेरे बड़े भाई हैं और मैं इनका छोटा भाई हूँ, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, साधुवाद। बंद कर दो, बंद कर दो।